नमस्कार दोस्तों फिर मैं आया हैं डॉल प्रियव प्रदर्षणी आप लोगे सामने चट पूजा के बारे में कुछ बाते करने उसके बारे में चट चर्चा करने तो चट पूजा की आपको बहुत कौणच शुकाम नहें चट पूजा के तेहार में जो प्रिसाद बनता है वो है बहुती सुदिता और सातुकता के साथ ठेकवा बनता है ठेकवा को हम आटे में घी का मयान देते हैं उसमें ड्राइफूट्स गूर्ड डाला जाता है और फिर दूद या पानी से उसे गूंद कर इसको मन चाहा सेव देखे और डीजाई ने देखे इसको साचा रखा थ जाता है और साथ में होते है नए फल जो गाजार मुली होता है सकरकंद है संब में ठंड महने में लुपल होते है तो इस मैं चड़ला जाता है कि दो कर दा लों निवू है उसी चड़ता है जहां मिलता है वहाँ चड़ता है इस सारे चीज लेके धोकर फलों को धोकर लाया जाता है और फिर नदी पर आते हैं घाट बनाया पर तो पास में वेदी बनाया जती है इस वेदी उनको छट माता का रूप माना जाता है और फिर इसमें हल्दी और आटे का घोल बनाके जो से एपन कहते हैं उससे तेका जाता है हल्दी कुव्गर्टी का नगा जाता है और इस पर जला जाता है तो फिर इस चड़ाया जाता है चटी माता को और इस तरह से देखिए गन्य को लगा कि लगाया जारा है मिट्टी से दबाके चरों तरफ से इसे सजाया जाता है और जो चटी कवरत रहती हैं महिलाए उनको वह बैठती है वहां पे सब्ची चढ़ा के मातरानी को फिर जाती है नदी में खड़े होने यहां पोजा कर लेते हैं पहले फिर उसके बाद सुर्यास्त होने से पहले नदी में धolut slower 2 घंटा पहले नदी खड़े होते हैं सामप को यह देखे जितना मतलब जितने लोगों के नाम से अर्ग दिया जाता है उतने इतने सूपस रहते हैं यहाँ पे दो सूपस माना था मेरे सास्ने तो वह दो टुपा में अर्ग देखित कंग कहा जायता है उसे और पहले उसके पहले नदी में गंगा नदी के क्योंकि कि हमाना जरूर्ड दिया जलाना चाहिए तूहां पर डिया जला के आ रहे हूं और शुर्शास्त वने वाला है उसके पहले सब नदी में जाएंगे इस सब प्रसाद लेकर बहुत से लोग नए वस्तर भी चढ़ाते हैं नए फल मिठाई सब कुछ है इसमें चना जरूर इसमें चढ़ा जाता है काला चना वो भी नया सीजन का होता है इस तरह से उस सब चढ़ा के और अब हम लोग जा रहे हैं न और अब सब लोग दिवाली सबड़ कर रहे हैं जो यु पि भी और वाले हैं युप लोग दिवाली सब्धार बढ़कर नए वस्तर पैनते हैं पठाके फोड़ते हैं खुब इंजॉआई करते हैं और देखे अब सब लोग यहां पे नदी में आ गया हैं सुर्यास्त्त हो इस तरह से और इस जो व्रती होती है उनको भी सिंदूर का लगाए जाता है और वो भी हमें लगाती है और दूसरी महिलां को और उनको चरण जरूर चूणा चाहिए अब साम का पूजा हो गया है और जो लोग कोसी भरते हैं वो मननत से कोसी माना जाता है यह के घाट पर ही इससरह से पांच होते हैं ब lobbies रहते हैं का पांच भाय जाता है बहुत ही पावन सुद्थता और लोग पूजा किये और अब वीडियो ग्राफिए हो रही है जो लोग कोशी मानते हैं गर्णे से पूरा पृसी से लाट के लटान नदी पे वापस आय जाता है और घाट पर फिर से व बेदी जिसे हम मैंने बताया है वेधी है बेदी पे उसी तरह से दिया जलाया जाता है, हल्दी कुमकुम ऐपन लगाया जाता है, टीक का जाता है, प्रसा चड़ाया जाता है, उस सब फिर से नया चीज रहता है, जो हम साम को चड़ाया थे, वो चीज हटा दिया जाता है, और दूसरा साफ चीज फिर से लाया जाता है और इस तरह से यहाँ पर पूरी सातिकता दे साथ पूजा हो रही है दिया जल रहा है आरती होती है और व्रती को इस तरह से सिंदूर से टीका जाता है नाक से लेके माथे तक इसका यह मानिता है कि जितना लंबा मांग भरा जाता है उतने आयू होती है सुहाथ की तो इस तरह से पूरे फल मिठाइडी दौरी मिलेकर या सूपा मिलेकर फिर से सुपा मिलेकर तपनी में खड़ी हो जाती है वरती और इसतरह со तपस्या करती है सुरुदेय का इंतिजार करती है कि कब सुरुदेय हो गैंगे और दर्सन देंगे फिर उनकों अर ata दिया जाएगा देहें सारी महला इस तरह से खड़ी है सजददज की नये वस्त्र पहन की इन कि जोुकी जो व्रति होती है पूरी एकदम शुक्य नये कुरान कुछ भी भ्रति हैं पहनती है और पिर इस तरह से इसके पूजा करते हैं चार दीन लेका अरखे से लिक कि यहूं चोथे दिन और देने तक सब आप तो होता है इस तरह से देखिया अब अर्ग दिया जा रहा है। सुबह के समय में मैं भी दे रही हैं और यह अर्ग देने के बाद मेरी बेटी भी देगी मेरे हज्बंन देंगे सब तैने के लिए अर्ग नेंए के वाद आर्ग के पास जाएंगे वहाँ पर आरती उतारेंगे सुर्वधे को दिया दिखाएंगे आर्थी उतारेंगे और फिर लोग हर जगा जाके लोगों का चरण इसपर्स करके महिलाओं का वे जो ब्रती होती है उनको चरण इसपर्स करके उनसे अपना आचल आगे करकर के मांगते हैं प्रसाद मांग के खाय जाता है यहां घाट पर जितना प्रसाद बांगा जाता है उतना पुन्य माना जाता है उसको देखिये इस तरह से सब लोग पानी में खड़े हैं अब इस तरह से उतर पूरा होता है और उतर करके अपने अपने घर जाते हैं